INCOME TAX के पाँच हेड होते हैं, सैलरी, उसी में रिटायरमेंट आ जाता है, फिर हाउस प्रॉपर्टी, फिर कैपिटल गेन्स, फिर अदर सोर्सेज, और एक होता है profit and gains from business and profession. बाकी चार हेड हम पढ़ चुके हैं, अब एक हेड बच गया है profit and gains from business और profession, ये हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो, अ, बिजनेस से कहने का मतलब है जहाँ पे किसी कमोडिटी का सेल परचेज हो रहा हो, कोई भी ट्रेड हो रहा हो, तो उससे जो भी इनकम आ रही है उसका कैलकुलेशन करना, या फिर profession से कोई भी इनकम। profession क्या होता है, जैसे लॉयर, डॉक्टर, इनके जो इनकम है उसको कैलकुलेट करना हम इसमें सीखेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं क्वेश्चन कैसे आएगा, अ, पीजीबीपी में। प्रो-, तो क्वेश्चन में अगर आपको पीएल अकाउंट दे रखा हो या फिर इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट दे रखा हो, If PL account and income and expenditure account is being prepared by SSE, then following format will be followed. अब PL account क्या है, आप सबने 11th क्लास में PL account देखा होगा, कुछ ऐसे होगा, एक साइड डेबिट और इस साइड लेफ्ट साइड में डेबिट और राइट साइड क्रेडिट। डेबिट इस साइड वो सारे एक्सपेंस जो कि, आ, कम हुआ होता है, लेस हुआ रहता है, और इधर जो हमको इनकम हुआ रहता है क्रेडिट, वो हम इस साइड लिखते हैं। तो अगर आपके क्वेश्चन में जो भी आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे उसमें अगर पीएल अकाउंट दे रखा है या फिर इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट दिया है, तब आप ये वाला फॉर्मेट, अ, लगाओगे जो अब मैं बताने जा रहा हूँ। तो ये सिर्फ पीएल अकाउंट और इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट जब दिया रहेगा, तो सबसे पहले आप लिखोगे computation of income from business, फिर जो भी असेसमेंट ईयर चल रहा होगा आप वो लिखोगे, जैसे अभी फॉर द असेसमेंट ईयर 2022-23। फिर इसमें net profit जो भी होगा आप वो सीधे आउटर कॉलम में। अब net profit कहाँ होता है, तो net profit जो ये आपका पीएल अकाउंट रहेगा उसमें आपको दे रखा होगा। ये देखिए, जैसे यहाँ पे ये एक पीएल अकाउंट है, यहाँ पे नीचे दे रखा है टू net profit two lakh eighty thousand eight hundred forty. ये मैंने ऐसी एक, एक एग्जांपल ले लिया आप लोग को समझाने के लिए। तो फिर जैसे net profit दिया रहेगा तो आप क्या करोगे, उस net profit को जो भी क्वेश्चन में दे रखा होगा उसको आप सीधे यहाँ पे आउटर कॉलम में लिख लोगे। उसके बाद इसमें से कुछ चीज़ें ऐड करनी होती हैं और कुछ चीज़ें लेस, तो वो कैसे याद होगा वो देख लेते हैं। ऐड जो करना है वो है डिसअलाउड एक्सपेंसेस, लेस दो चीज़ें करनी है, एक डिसअलाउड इनकम और एक expenses allowed as deduction but not debited to PL account. इसको हम, अ, वन बाय वन समझते हैं। सबसे पहले आपने net profit लिख दिया, उसके बाद आपको यहाँ पे दिया रहेगा आपको ऐड करना होगा डिसअलाउड एक्सपेंसेस। तो डिसअलाउड एक्सपेंसेस होते क्या हैं, Those expenses which are not related with business but debited in PL account, ऐसे खर्चे जो कि बिजनेस से रिलेटेड ना हो और वो डेबिट कर दिए हो पीएल अकाउंट में। भाई अभी मैंने आपको बताया जो पीएल अकाउंट होता है उसमें डेबिट साइड में सारे खर्चे लिखे रहते हैं और क्रेडिट साइड में सारे इनकम लिखे रहते हैं। तो आपको ऐड क्या करना है, वो सारे खर्चे जो बिजनेस से रिलेटेड ना हो लेकिन पीएल अकाउंट में डेबिट कर दिए गए हों। जैसे देखिए आप यहाँ पे ये डेबिट साइड है और इसमें से जो भी आपको खर्चे लगे कि वो बिजनेस से रिलेटेड नहीं है वो आप ऐड कर लोगे। जैसे आप देखो हाउस होल्ड एक्सपेंसेस, तो ये भाई बिजनेस का खर्चा नहीं है साफ साफ, तो ये आप सीधे सीधे 51,730 ऐड कर लोगे। तो डिसअलाउड एक्सपेंसेस में क्या क्या आ जाता है वो देख लेते हैं। जैसे एनी प्रोविजन रिजर्व फंड, आपको डेबिट साइड में कोई भी प्रोविजन दिखाओ, लिखाओ बैड डेप्ट प्रोविजन, income tax provision, तो वो सीधे सीधे आप यहाँ पे लिख देना, मतलब कि ऐड करना है आपको। कोई भी रिजर्व दे रखा है तो उसको भी सीधे सीधे ऐड कर देना, कोई भी फंड दे रखा हो तो उसको सीधे सीधे आपको ऐड कर देना है। फिर उसके बाद आते हैं पर्सनल पेमेंट। अब पर्सनल पेमेंट क्या होता है, जैसे बहुत सारे चीज़ें होती है, एक एसएससी जो है अपने personal payment, for example life insurance premium और भी कई सारे पर्सनल पेमेंट में आ जाते हैं, उसको अभी मैं आगे बताता हूँ। उसके बाद इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, अगर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आपको डेबिट साइड मिल रहा है तो आप उसको ऐड कर दोगे। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आप मानोगे कि वो प्रोप्राइटर ने कहीं पे क्या कहते हैं लोन लिया था तो उसका ये इंटरेस्ट है, तो ये इनका पर्सनल एक्सपेंस आप मान लोगे और ये ऐड हो जाएगा। फिर उसके बाद any remuneration, salary, bonus, commission to owner. अब ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर सिर्फ लिखा रहता है सैलरी तो आप मानोगे कि ये सैलरी स्टाफ को दिया गया है तो ये बिजनेस का एक्सपेंस हो जाएगा। सैलरी टू स्टाफ क्वेश्चन में दे रखा है तो भी बिजनेस का पार्ट हो जाएगा। अगर साफ-साफ क्वेश्चन में मेंशन किया हुआ है कि सैलरी टू ओनर तो वो आप ऐड कर देना। जैसे देखो यहाँ 242 पेज पे इससे रिलेटेड एक एग्जाम्पल है। जैसे ये इलस्ट्रेशन 11 है, इसमें दे, दे रखा था कि ये पीएल अकाउंट है एक सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस का, तो उसमें ये सारे इंफॉर्मेशन दे रखे थे। तो डेबिट साइड ये लिखा हुआ था और ये पीएल अकाउंट है, यहाँ मेंशन है। तो डेबिट साइड यहाँ लिखा है टू सैलरी टू स्टाफ, तो भाई सैलरी लिखा हो या सैलरी टू स्टाफ लिखा हो तो, तो भाई वो बिजनेस का एक्सपेंस मानते हैं, इससे हमको नहीं मतलब, इसको ऐड नहीं करोगे। लेकिन यहाँ आप देखो ये 1 2 3 4 5 फिफ्थ पॉइंट में लिख रखा है टू प्रोप्राइटर सैलरी, तो भाई ये ओनर को सैलरी हो गई और हमने पढ़ा है सैलरी को, सॉरी ओनर को कोई भी सैलरी मिल रही हो तो वो ऐड हो जाती है, उसको हम डिसअलाउड एक्सपेंसेस मानते हैं। तो ये 15,000 रुपये जो है वो ऐड हो जाएगा। ये देखो आप सॉल्यूशन में इसके यहाँ पे net profit था जो भी दे रखा था उसका, ये देखो प्रोप्राइटर सैलरी 15,000 सीधे सीधे ऐड कर दिया। सैलरी टू स्टाफ लिखा है या सैलरी लिखा है तो उसको आप बिजनेस का पार्ट मान लेना, ऐड मत करना। लेकिन अगर ओनर को सैलरी लिख रहा है तो प्रोप्राइटर कौन हो भाई, सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस है, मतलब एक बंदा ओनर होगा उसका और उस वो खुद ही अपने आप को सैलरी दे रहा है तो वो आप ऐड कर लोगे। और सैलरी टू स्टाफ, सैलरी, अ, सिर्फ लिखा है सैलरी तो वो भी आप नहीं लोगे। उसके बाद और क्या-क्या पर्सनल पेमेंट हैं जो ऐड डिसअलाउड एक्सपेंसेस में आ सकते हैं, तो एक हो गया हाउस होल्ड एक्सपेंसेस, भाई घर के जो भी खर्चे हैं अगर वो डेबिट आपको दिखे वो आप सीधे सीधे ऐड कर लेना। INCOME TAX पेड, तो ये भी बिजनेस से रिलेटेड नहीं है, आप इसको भी ऐड कर लेना। कोई भी चैरिटी डोनेशन दे रखा है इसको आप सीधे सीधे ऐड कर लेना। Loss on sale of motor car, अब भाई कोई भी कार जो है उसको इन्होंने बेचा और उस पर लॉस हुआ तो ये बिजनेस का पार्ट थोड़ी ना है, ये इनका पर्सनल, अ, लॉस है, तो ये भी ऐड हो जाएगा। प्रोवि-, ये अभी मैं उसकी बात कर रहा हूँ, एक्सपेंसेस, एक्सपेंसेस डिसअलाउड, तो वहाँ जो भी मैंने बताया था कि पर्सनल पेमेंट और बताऊंगा वही है ये। प्रोविजन फॉर बैड डेप्ट, अगर बैड डेप्ट का प्रोविजन अभी हमने पढ़ा कि कोई भी प्रोविजन, रिजर्व या फंड हो सीधे सीधे आप ऐड कर लेना। फाइन, पेनल्टी कोई भी हो ऐड कर लेना। गिफ्ट, गिफ्ट से रिलेटेड एक चीज़ आपको याद रखना है, जैसे आप जब प्रोफेशन वाला केस सॉल्व करोगे, जैसे फॉर एग्जाम्पल कि आप एक डॉक्टर के इनकम को कैलकुलेट कर रहे हो तो डॉक्टर प्रोफेशन में आ गया, और अगर डॉक्टर को कोई भी गिफ्ट अपने पेशेंट से मिल रहा होगा, गिफ्ट फ्रॉम पेशेंट्स, तो भाई ये जो है ये माना जाएगा बिजनेस का, यानी कि प्रोफेशन का पार्ट माना जाएगा और ये, अ, प्रोफेशन में आ जाएगा। अगर यही चीज़ यहाँ लिख देता गिफ्ट फ्रॉम रिलेटिव तो वो डिसअलाउड एक्सपेंसेस हो जाता और वो ऐड हो जाता। लेकिन अगर गिफ्ट फ्रॉम पेशेंट लिखा और प्रोफेशन की बात हो रही है, मतलब वो डॉक्टर ही हैं, तो कहने का मतलब अगर प्रोफेशन से रिलेटेड कोई गिफ्ट है तो फिर वो अलाउड माना जाएगा, और अगर वो रिलेटिव कोई दे रहा है तो वो डिसअलाउड एक्सपेंसेस है, वो ऐड हो जाएगा। Interest on TDS, tax deductible on source पे कोई भी इंटरेस्ट होगा तो वो भी ऐड होगा, वो भी एक्सपेंसेस डिसअलाउड माना जाएगा। तो डिसअलाउड एक्सपेंसेस मतलब आप लोग समझ गए होंगे, वो एक्सपेंसेस जो बिजनेस से रिलेटेड ना हो और हमारे पीएल अकाउंट में डेबिट हुए हों, उन सारे एक्सपेंसेस को आप ऐड करोगे। बिजनेस से रिलेटेड ना हो और वो डेबिट हुए हों तो उसको आप ऐड कर लोगे। और यहाँ एक चीज़ और मैंने छोड़ा था, एक्सेस डेप्रिसिएशन। अगर एडजस्टमेंट में कहीं भी लिखता है कि, अ, एक्सेस डेप्रिसिएशन इतना, तो वो आप सीधे सीधे ऐड कर देना। बाकी डेप्रिसिएशन का और अच्छे से अभी हम इस फॉर्मेट के बाद पढ़ेंगे। लेकिन अगर एक्सेस डेप्रिसिएशन आपको एडजस्टमेंट में दिखता है तो वो सीधे सीधे उतना excess depreciation, for example adjustment में लिख दिया कि excess depreciation is found to be in excess by rupees 2000, तो आप सीधे सीधे ऐड कर देना। बाकी डेप्रिसिएशन का अभी हम इस फॉर्मेट के बाद पढ़ेंगे। तो भाई कोई भी प्रोविजन, रिजर्व, फंड हो ऐड कर लेना। पर्सनल पेमेंट में अभी जितने सारे हमने पढ़े, household expense, life insurance premium, charity, donation, इन सबको ऐड कर लेना। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ऐड कर लेना। अगर सैलरी सिर्फ लिखा हो, कमीशन सिर्फ लिखा हो तो मत ऐड करना। लेकिन अगर लिखा है कि सैलरी टू ओनर, तो फिर सैलरी टू ओनर लिखा है तो फिर उसको आप ऐड करोगे। सैलरी टू स्टाफ और सिर्फ सैलरी तो उसको बिजनेस का मान लेना, ठीक है। अब हमने डिसअलाउड एक्सपेंसेस तो पढ़ लिया, अब हम पीएल अकाउंट से समझते हैं कि हमको ये समझ में आया कि नहीं। वैसे बस फिर उसके ये सारे अमाउंट जो भी रहेंगे इन सबको पहले इनर कॉलम में लिखेंगे और ऐड करके यहाँ लिख देंगे और net profit में ऐड करके यहाँ लिख देंगे। उसके बाद आगे का प्रोसीजर होगा। तो पहले ये देख लेते हैं इसमें क्या-क्या अभी हमने सीखा। जैसे आपको ऐसे ही क्वेश्चन में दे रखा होगा PL account, profit and loss account, एक साइड डेबिट होता है और एक साइड क्रेडिट होता है। डेबिट जो सारे खर्चे हुए होते हैं वो इधर रिकॉर्ड होते हैं और इनकम जो होते हैं वो इधर रिकॉर्ड हुए होते हैं। तो अब हम देखते हैं कि net profit में जो हमारा डिसअलाउड एक्सपेंसेस था, मतलब कि वो एक्सपेंस जो कि बिजनेस से रिलेटेड नहीं है मगर डेबिट किए गए हैं तो उनको ऐड करना था, तो वो हम देखते हैं। जैसे अब लिखा है फर्स्ट टू इस्टेब्लिशमेंट एक्सपेंस, तो भाई इस्टेब्लिशमेंट एक्सपेंस कुछ नहीं दिया हुआ है, आप बिजनेस का मानोगे, इसको अलाउड मानोगे, नहीं लोगे मतलब। To rent rate and taxes कुछ नहीं लिखा है, मतलब आप मानोगे ये बिजनेस के पार्ट में है, रेंट रेट और टैक्सेस, तो 2900 रुपीज़ आप आ, ये बिजनेस का हो गया, इसको ऐड नहीं करोगे, ये अलाउड हो गया। सिर्फ हमको डिसअलाउड को ऐड करना है जो कि बिजनेस से रिलेटेड ना हो। लिखा है टू जनरल चार्जेस 750, भाई जनरल चार्जेस बिजनेस से रिलेटेड हो सकते हैं, कुछ नहीं दिया तो आप मानोगे कि बिजनेस से ही रिलेटेड है, तो तीसरा वाला पॉइंट भी allowed. To household expenses, भाई हाउस होल्ड के खर्चे, घर के खर्चे, तो बिजनेस से इनका कोई रिलेशन नहीं है, तो ये डिसअलाउड एक्सपेंसेस हो गए, ये ऐड होगा net profit में। उसके बाद टू कमीशन, सिर्फ कमीशन लिखा है यानी कि ये स्टाफ को भी दे सकते हैं, तो ये बिजनेस का पार्ट हो गया, ये अलाउड हो गया। टू डिस्काउंट एंड अलाउंस, कुछ नहीं दे रखा है, मतलब कि ये बिजनेस का पार्ट है, बिजनेस का डिस्काउंट है, बिजनेस का अलाउंस है, इसलिए ये अलाउ, इसको नहीं ऐड करेंगे। टू प्रोविजन फॉर बैड डेप्ट, अभी हमने पढ़ा कोई भी प्रोविजन हो उसको हमको ऐड कर लेना है, तो प्रोविजन फॉर बैड डेप्ट 1200 रुपए ऐड कर लेंगे। टू पोस्टेज चार्जेस, कुछ नहीं दे रखा है तो आप मानोगे बिजनेस का पार्ट है, नहीं ऐड करोगे। टू लॉ चार्जेस 450, कुछ नहीं गिवन है तो आप मानोगे कि ये बिजनेस से रिलेटेड कुछ लॉ का होगा या कोई भी, अ, ट्रेडमार्क लेने के लिए या कुछ भी बिजनेस रिलेटेड केस होगा उससे रिलेटेड आप मानोगे, ठीक है। उसके बाद लिखा है टू एडवर्टाइजिंग fifteen one thousand five hundred fifty, तो भाई एडवर्टाइजिंग कुछ नहीं दिया है तो इसको भी मानोगे आप बिजनेस से रिलेटेड है, अलाउड हो जाएगा, ये ऐड नहीं करोगे। टू फायर इंश्योरेंस प्रीमियम, भाई फायर इंश्योरेंस प्रीमियम कुछ नहीं दिया है इसमें भी, तो आप मानोगे बिजनेस का। वैसे भी फायर इंश्योरेंस प्रीमियम ये बिजनेस से रिलेटेड, बिजनेस के गुड्स को इंश्योर करने के लिए इंसान कराता है, तो ये भी अलाउड, इसको नहीं ऐड करोगे। टू जीएसटी पेड 1450, तो भाई ये भी अलाउड रहेगा, ये बिजनेस का पार्ट है। To repair not for business purpose, अगर सिर्फ रिपेयर लिखा होता तो हम बिजनेस का मानते और, अ, अलाउ मान लेते, लेकिन लिखा है नॉट फॉर बिजनेस पर्पस, तो 630 डिसअलाउड ऐड कर लेंगे। To loss on sale of car, तो अभी हमने पढ़ा था जब हमने, अ, पर्सनल पेमेंट में और भी सारे थे कि अगर कार को बेचने में कुछ भी लॉस हुआ है तो वो डिसअलाउड एक्सपेंसेस होगा और उसको हम ऐड कर लेंगे। टू लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम, भाई लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम तो खुद पे, खुद के लिए उन्होंने कराया होगा, और अभी हमने जो डिसअलाउड एक्सपेंसेस पढ़ा था उसमें लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम पढ़ा भी है। लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम पर्सनल खर्चे हैं इसलिए ये डिसअलाउड एक्सपेंस ये ऐड हो जाएगा। उसके बाद टू इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, तो भाई अभी ये भी हमने पॉइंट पढ़ा था डिसअलाउड एक्सपेंसेस में कि प्रोप्राइटर ने कोई लोन लिया होगा उसका इंटरेस्ट होगा, तो ये पर्सनल मानेंगे और इसको ऐड कर लेंगे। ऑडिट फी 300 कुछ नहीं गिवन है तो आप मानोगे कि, अ, कुछ नहीं से मतलब कि एडजस्टमेंट में भी कुछ नहीं गिवन है और यहाँ भी कुछ नहीं लिखा, तो आप मानोगे बिजनेस का पार्ट है, बिजनेस का ऑडिट है, तो ये अलाउड हो जाएगा। To interest on bank loan, तो इसका एडजस्टमेंट में अगर लिखा होगा कि ये बिजनेस का पर्पस है तो फिर उसको आप अलाउड मान लोगे, और, अ, और एडजस्टमेंट में नहीं भी दिया हुआ है तो इसको आप, अ, मानोगे कि ये बिजनेस के लिए कोई लोन था उसका इंटरेस्ट है, तो ये बिजनेस का पार्ट हो गया और ये नहीं ऐड होगा यहाँ पे, अलाउड मान लोगे। उसके बाद प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन, तो कोई भी प्रोविजन हो उसको ऐड करना है, वो डिसअलाउड एक्सपेंसेस होता है। Two thousand five ru-, five hundred rupees आप ऐड कर लोगे। To provision for income tax 3900, provision कोई भी हो आपको ऐड करना है, तो income tax का हो या डेप्रिसिएशन का प्रोविजन हो उसको आप सीधे सीधे ऐड कर लो, तो ये 2500, 3900 ये आप ऐड कर लोगे और net profit और कुछ इधर बचा नहीं है। उसके बाद net profit में वो सारे डिसअलाउड एक्सपेंसेस ऐड यहाँ आप लिखोगे, फिर उसके इन सबको ऐड करके आउटर कॉलम में लिखोगे और net profit में ऐड करके आप यहाँ पे लिख दोगे। उसके बाद आप लेस करोगे डिसअलाउड इनकम, तो जस्ट जो अभी आपने डिसअलाउड एक्सपेंसेस में पढ़ा उसका अपोजिट डिसअलाउड एक्सपेंसेस में था कि वो एक्सपेंस जो कि बिजनेस से रिलेटेड ना हो मगर डेबिट किए गए हों, यहाँ पे वो इनकम जो कि बिजनेस से रिलेटेड ना हो लेकिन क्रेडिट किए गए हो पीएल अकाउंट में। भाई पीएल अकाउंट में डेबिट साइड हम खर्चे नोट करते हैं और क्रेडिट साइड इनकम नोट करते हैं। तो डिसअलाउड एक्सपेंसेस में था कि बिजनेस से रिलेटेड नहीं हो एक्सपेंसेस, फिर भी डेबिट कर रखा है। और यहाँ पे डिसअलाउड इनकम का मतलब जो कि बिजनेस से रिलेटेड ना हो और वो, अ, फिर भी क्रेडिट कर रखा है, तो इनकम ऑफ अदर हेड से आप याद रखना। मतलब अभी जो आप चार हेड पढ़ के आए हो, सैलरी, हाउस प्रॉपर्टी, आप income from other sources, capital gain, ये सब आपको कुछ भी क्रेडिट साइड में दिखे तो आप सीधे सीधे उसको लेस कर देना। क्यों? क्योंकि वो बिजनेस से रिलेटेड नहीं है, वो और चार हेड में आते हैं, तो वो सीधे सीधे यहाँ पे लेस हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे क्रेडिट साइड में लिख रखा है बाय ग्रॉस प्रॉफिट, तो इससे नहीं मतलब हमको। उसके बाद लिखा है by interest on government securities. भाई याद करिए आप, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में आता है इंटरेस्ट ऑन गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, तो ये पीजीबीपी का पार्ट नहीं है, तो ये डिसअलाउड इनकम में आ जाएगा। यहाँ पे आप लिखोगे by interest on, interest on government securities और यहाँ पे अमाउंट लिखोगे इन कॉलम में। उसके बाद आ जाओ, यहाँ पे लिखा है by rent from house property और ये क्रेडिट हो रखा है, तो भाई हाउस प्रॉपर्टी का जो रेंट है वो है इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी का पार्ट, पीजीबीपी का पार्ट तो है नहीं। तो अभी हमने पढ़ा जो इनकम बिजनेस से रिलेटेड, रिलेटेड ना हो और वो क्रेडिट किया गया हो पीएल में, उसको हमको लेस करना है। तो ये इंटरेस्ट ऑन गवर्नमेंट सिक्योरिटीज और रेंट फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टीज ये लेस हो जाएगा। तो हम यहाँ लिखेंगे interest on government securities, rent from house property और इनर कॉलम में लिखेंगे। फिर उसके बाद उन दोनों को ऐड करके आप या उन दोनों को ऐड करके आप यहाँ आउटर कॉलम में लिखोगे और इससे लेस करके बाहर लिख दोगे। मतलब जितने सारे इनकम जो बिजनेस से रिलेटेड ना हो मगर क्रेडिट किए गए हैं। उसके अलावा और क्या क्या आता है, अगर क्रेडिट साइड लिखा हुआ है कि रिफंड ऑफ income tax, तो आप पूरा पूरा अमाउंट यहाँ पे लिख दोगे। बैड डेप्ट रिकवर्ड, इससे रिलेटेड आपको एक चीज़ ध्यान रखना होगा। अगर क्वेश्चन में सिर्फ और सिर्फ लिखा है कि बैड डेप्ट रिकवर्ड, बैड डेप्ट रिकवर्ड, तो उसको आप सीधे सीधे यहाँ पे लेस कर देना डिसअलाउड इनकम में। और अगर ये भी लिखा है कि not allowed as deduction in previous year, तो भी आप यहाँ पे लिख देना। लेकिन कुछ क्वेश्चन में आपको दिखेगा कि वहां पे लिखा होगा बैड डेप्ट रिकवर और ब्रैकेट में लिखा होगा allowed as deduction in previous year. जो बैड डेप्ट, बैड डेप्ट रिकवर के बाद ये लिख रखा हो कि allow as deduction in previous year, मतलब प्रीवियस, प्रीवियस ईयर में डिडक्शन मिल चुका है इस बैड डेप्ट पे, तो उसको आप मानोगे कि वो बिजनेस इनकम है। और अगर नहीं लिखा है कुछ या फिर नॉट अलाउ लिखा है तो वो आप बिजनेस का पार्ट नहीं मानोगे और वो लेस कर दोगे डिसअलाउड इनकम पे।
ये टू, टू थर्टी नाइन पेज पे जैसे यहाँ पे क्रेडिट साइड एक पीएल अकाउंट दे रखा है और इलस्ट्रेशन 8 है ये, और उसमें क्रेडिट साइड दे रखा है बाय बैड डेप्ट रिकवर्ड, लेकिन यहाँ ब्रैकेट में लिखा है allowed as a deduction in an earlier year, मतलब पहले डिडक्शन, डिडक्शन मिल चुका है इसलिए ये बिजनेस इनकम मानेंगे और इसको हम लेस नहीं करेंगे। यहाँ पे देखिए आप इसमें सॉल्यूशन में, सॉल्यूशन में यहाँ पे लेस नहीं किया गया है और यहाँ पे नोट्स में लिखा भी हुआ है सेकंड पॉइंट, बैड डेप्ट रिकवर्ड which had been allowed in an earlier year is taxable as business income. तो भाई वो बिजनेस इनकम हो गया इसलिए वो लेस नहीं होगा। कभी भी बैड डेप्ट रिकवर के साथ लिखा है allowed as deduction in previous year या अर्लियर ईयर, अलाउड लिखा हुआ है तो उसको आप बिजनेस का पार्ट मानोगे, नहीं लेस करोगे। ऐसे ही पेज नंबर 253 पे आ जाएँगे आप, तो पेज नंबर 253 पे इलस्ट्रेशन नंबर 21 में यहाँ पे दे रखा है बाय बैड डेप्ट रिकवर, ये पीएल अकाउंट है, क्रेडिट साइड में दे रखा है बाय बैड डेप्ट रिकवर्ड not allowed earlier. भाई नॉट अलाउड लिख दिया यानी कि ये बिजनेस का पार्ट नहीं है और ये 7,100 रुपये आप लेस कर दोगे इनकम में, डिसअलाउड इनकम में। ये देखिए आप यहाँ पे less receipt not taxable, bad डेप्ट रिकवर्ड डिसअलाउड अर्लियर, तो 7,100। तो भाई बैड डेप्ट रिकवर जब भी ये लिखा हुआ है क्वेश्चन में कि सिर्फ बैड डेप्ट रिकवर, तो उसको आप सीधे सीधे लेस कर दोगे डिसअलाउड इनकम में, और नॉट अलाउड भी लिखा है तो भी आप, अ, ऐड कर, लेस कर देना। अगर लिख रखा है कि अलाउ एज डिडक्शन तो उसको आप बिजनेस का पार्ट मान के उसको छोड़ देना आप। तो फिर जो भी डिसअलाउड इनकम में आ गया, डिसअलाउड इनकम में आप समझ गए होंगे इनकम जो बिजनेस का पार्ट ना हो लेकिन पीएल अकाउंट में क्रेडिट हो रखा हो और भी जो हमने चार हेड पढ़े हैं उन चारों हेड में आता हो तो वो और क्रेडिट, क्रेडिट में हमारे यहाँ पे दिया हुआ हो इस पीएल अकाउंट में जिसका हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, तो उसको आप सीधे सीधे पूरा अमाउंट यहाँ पे लेके, आ, वो सारे अमाउंट को ऐड करके यहाँ आउटर कॉलम में आप लिखोगे और ये जो net PROFIT और डिसअलाउड एक्सपेंसेस को ऐड करने से आए इससे आप लेस कर दोगे। उसके बाद एक चीज़ और आपको लेस करना होगा, expenses allowed as a deduction but not debited to PL account. भाई पहला पॉइंट आपको याद हो गया होगा डिसअलाउड एक्सपेंसेस, दूसरा डिसअलाउड इनकम, तीसरा है वो एक्सपेंसेस जो कि डिडक्शन एक्चुअल में होता है लेकिन पीएल अकाउंट में डेबिट नहीं किया गया है। अब इससे क्या मतलब है भाई, जैसे कोई भी बिजनेस हो रहा हो और उसमें आ, कोई भी ऐसा डिडक्शन था, फॉर एग्जांपल डेप्रिसिएशन, जो कि पीएल में वो चार्ज करना भूल गए हों, जैसे कि उनका कोई भी बिजनेस है और उसमें कोई डेप्रिसिएशन है और वो भूल गए हैं उसको चार्ज करना, डेबिट साइड नहीं दे रखा है, सीधे वो एडजस्टमेंट में दे रखे हैं कि डेप्रिसिएशन वाज इतना, डेप्रिसिएशन वाज 2000 और 3000, तो वो आप सीधे सीधे यहाँ पे लेस कर दोगे। तो फिर से इसको समझते हैं। अगर लिखा है आ, ये लास्ट वाले लेस में एक्सपेंसेस जो कि डिडक्शन अलाउ होते हैं लेकिन not debited to PL account, भाई ये पीएल अकाउंट है हमारा, अगर यहाँ पे डेप्रिसिएशन कहीं लिख दिया सिर्फ पीएल अकाउंट के डेबिट साइड में, सिर्फ यहाँ एडजस्टमेंट में ना दे रखा हो, तो आप क्या करोगे, उसको बिजनेस का पार्ट मानोगे और वो अलाउड हो जाएगा, वो कहीं भी नहीं आएगा net profit में। लेकिन अगर ये पीएल अकाउंट में डेबिट साइड कहीं नहीं दे रखा है, सीधे आप जो क्वेश्चन के नीचे एडजस्टमेंट होता है वहाँ एडजस्टमेंट में दे रखा हो कि डेप्रिसिएशन is इतना, तो फिर वो इसका मतलब है कि पीएल पे चार्ज, पीएल में चार्ज नहीं हुआ था। और थर्ड पॉइंट हमारा यही है कि एक्सपेंसेस जो डिडक्शन तो अलाउ होते हैं लेकिन पीएल अकाउंट में डेबिट ना हुए हों, तो वो एडजस्टमेंट में है, सिर्फ पीएल में नहीं है, तो इसका मतलब कि वो डेबिट नहीं हुआ था, तो वो सीधे सीधे आप डेप्रिसिएशन लेस कर देना। यहाँ लिखा भी है मैंने गिवन इन एडजस्टमेंट। ये इलस्ट्रेशन 6 में पेज नंबर 238 पे आपको मिल भी जाएगा ये ऐसा क्वेश्चन, पेज नंबर 238। ये जो इलस्ट्रेशन 6 है इसमें डेबिट साइड में कहीं भी डेप्रिसिएशन नहीं लिख रखा है। उसके बाद यहाँ पे ये जो एडजस्टमेंट दे रखा है, एडजस्टमेंट में यहाँ पे थर्ड पॉइंट में दे दिया depreciation allowable is rupees 1700 as per income tax rules. तो भाई डेप्रिसिएशन, अ, ये एक्सपेंसेस डिडक्टेबल तो है, अलाउड एज डिडक्शन तो है, लेकिन ये डेबिट नहीं हो रखा है हमारे पीएल में, तो इसको हम सीधे सीधे लेस कर देंगे। ये देखिए आप यहाँ पे net profit था हमारा, less items allowed but not charge, तो डेप्रिसिएशन सत्रह सौ रुपये, सेवनटीन हंड्रेड रुपीज सीधे। ऐसे ही यहाँ पे, अ, बैड डेप्ट भी ऊपर कहीं नहीं दे रखा था, अगर बैड डेप्ट दे रखा होता पीएल में तो, तो ठीक है, लेकिन पीएल में नहीं दिया है, सिर्फ एडजस्टमेंट में दिया है हमें, तो इसको भी हम सीधे, जैसे यहाँ लिखा एक्चुअल बैड डेप्ट रिटर्न ऑफ during the year amount to 550, तो ये भी पीएल में दे रखा होता तो, तो ठीक, लेकिन पीएल में नहीं दिया था, सिर्फ एडजस्टमेंट में दिया है, तो 550 रुपये भी सीधे लेस हो जाएगा यहाँ पे। अब हमने देख लिया इसमें, उसके बाद ये भी आ गया, इसको भी आप जो भी सारे ऐड कर दोगे यहाँ लिखोगे और इस अमाउंट में से लेस कर दोगे यहाँ पे, तब आपका आ जाएगा इनकम फ्रॉम बिजनेस। तो इसको एक बार देख लेते हैं। बस आपको ये फॉर्मेट याद करना होगा कि net profit जो भी डेबिट साइड में दिया होगा net profit, उसको आप सीधे सीधे यहाँ आउटर कॉलम में लिख लेना। ऐड करना डिसअलाउड एक्सपेंसेस, वो एक्सपेंसेस जो बिजनेस से रिलेटेड ना हो मगर पीएल अकाउंट में डेबिट किए गए, उसको सारे बिजनेस मतलब सारे पर्सनल खर्चों को ऐड कर लेना। ये जो एक्सेस डेप्रिसिएशन वाला है, अभी और अच्छे से आगे डेप्रिसिएशन समझाऊंगा तब समझ में आ जाएगा। बाकी एडजस्टमेंट में अगर आपको सिर्फ दिखा मिले, लिखा मिले कि डेप्रिसिएशन is excess bye इतना, तो उसको ऐड कर देना।
तो ये पर्सनल वाले हो गए। उसके बाद लेस करोगे आप डिसअलाउड इनकम, ऐड कर लिया आप डिसअलाउड एक्सपेंसेस, लेस करोगे डिसअलाउड इनकम, इनकम जो कि बिजनेस से रिलेटेड ना हो मगर क्रेडिट किए गए हो पीएल अकाउंट में, तो उन सारे इनकम को आप ऐड कर लेना। रिफंड ऑफ income tax भी दिया होगा उसको भी, और बैड डेप्ट रिकवर्ड अगर अलाउड लिखा हुआ है, allowed as deduction in previous year, तो, तो उसको बिजनेस का पार्ट मान के मत लेस करना आप। लेकिन अगर सिर्फ बैड डेप्ट रिकवर लिखा है और नॉट अलाउड लिखा है या फिर, तो उसको आप यहाँ पे लेस करोगे। तो डिसअलाउड इनकम भी सारे आप लेस कर लोगे। ये जो भी सबसे पहले net profit में से जब एक्सपेंसेस लेस किए, सॉरी ऐड किए, तो यहाँ पे ये सारे ऐड करके ये अमाउंट आएगा। उसके बाद उसमें से लेस करोगे आप डिसअलाउड इनकम, तो उन सबको भी जब लेस कर दोगे तो यहाँ पे एक अमाउंट आएगा। उसके बाद लास्ट है एक्सपेंसेस जो कि डिडक्शन अलाउ तो होते हैं लेकिन पीएल में डेबिट ना हुए हो, जैसे सिर्फ और सिर्फ एडजस्टमेंट में डेप्रिसिएशन। अगर पीएल में और एडजस्टमेंट में दोनों जगह दिया होगा तो वो तो अभी आगे मैं बताऊंगा, लेकिन सिर्फ एडजस्टमेंट में दे रखे हैं, इसका मतलब कि ये पीएल में डेबिट नहीं किए हैं और ये डिडक्शन देना था डेप्रिसिएशन का, तो इसको आप सीधे सीधे एडजस्टमेंट वाला लेस कर दोगे। तो फिर जो भी यहाँ पे <clears throat> आ जाएगा डिडक्शन, इन सबको लेस कर दोगे तो फिर आ जाएगा आपका इनकम फ्रॉम बिजनेस। अब हम समझने जा रहे हैं डेप्रिसिएशन से रिलेटेड यहाँ पे हमको जो जो पीजीबीपी में काम आएगा। तो डेप्रिसिएशन से रिलेटेड पहले तो आप तीन चीज़ रट लो। एक तो जब सिर्फ और सिर्फ पीएल में दे रखा हो कंडीशन, दूसरा जब सिर्फ एडजस्टमेंट में दे रखा हो, ओनली इन एडजस्टमेंट, और तीसरा जब दोनों जगह दे रखा हो, if it is given both in PL account and in adjustment. तीन पॉइंट आपको याद रखने हैं। एक, जब सिर्फ और सिर्फ पीएल में दिया हो, दूसरा सिर्फ और सिर्फ एडजस्टमेंट में दिया हो, और तीसरा जब पीएल और एडजस्टमेंट में दोनों में दे रखा हो। तो इन तीनों में थोड़ा अलग-अलग ट्रीटमेंट होता है डेप्रिसिएशन का। भाई सिर्फ और सिर्फ पीएल अकाउंट में दिया है मतलब कि वो हमारे बिजनेस का पार्ट है और अलाउड हो जाएगा वो, और उसको हम कहीं भी ऐड लेस कुछ नहीं करेंगे। उसके बाद सेकंड पॉइंट, जब सिर्फ और सिर्फ एडजस्टमेंट में दे रखा हो, जब सिर्फ एडजस्टमेंट में दे रखा होगा इसका मतलब कि पीएल में नहीं अलाउ हुआ है, पीएल में नहीं लेस हुआ है, तो उसको हम लेस करेंगे। ये अभी हमने जब ये फॉर्मूला पढ़ा था, ये, अ, computation of income from business का, तो उसमें हमने सीखा था ये कि expenses allowed as deduction but not debited to PL account. तो डेप्रिसिएशन अगर सिर्फ और सिर्फ एडजस्टमेंट में दिया है तो उसको आप सीधे-सीधे लेस कर लोगे।
तो भाई अगर सिर्फ पीएल में दिया है तो वो बिजनेस का पार्ट है, वो अलाउड एक्सपेंस हो जाएगा, उसको आपको लेस ऐड कुछ भी नहीं करना है। अगर सिर्फ एडजस्टमेंट में दिया है तो उसको आपको लेस करना होगा। अब बात आती है कि जब दोनों जगह दिया हो, पीएल अकाउंट में भी एडजस्टमेंट में भी दिया हो। एडजस्टमेंट मतलब जो पीएल अकाउंट के नीचे दे रखा हो सारे इंफॉर्मेशन, एडिशनल इंफॉर्मेशन वो, तो उस केस में आप क्या करोगे, पीएल वाले डेप्रिसिएशन को आप ऐड कर दोगे डिसअलाउड एक्सपेंसेस में, और जो डेप्रिसिएशन एडजस्टमेंट में दे रखा होगा उसको आप कर दोगे लेस। भाई फिर से समझिएगा इसको, अगर पीएल में और एडजस्टमेंट में एक ही क्वेश्चन में दोनों में साथ में दे रखा है, पीएल में भी ऊपर डेबिट किया गया है डेप्रिसिएशन और नीचे एडजस्टमेंट में भी दे रखा है, तो पीएल वाले डेप्रिसिएशन को आप करो ऐड पूरा पूरा और, अ, डिसअलाउड एक्सपेंसेस में, और एडजस्टमेंट वाले डेप्रिसिएशन को आप लेस करो पूरा पूरा। ये इलस्ट्रेशन 12 में इसका एक आप समझ लोगे इसको देख के। ये इलस्ट्रेशन 12 दे रखा है, तो ये भी एक पीएल अकाउंट दे रखा था। तो इसमें यहाँ पे ये भाई लेफ्ट साइड डेबिट होता है और राइट साइड क्रेडिट होता है। तो डेबिट साइड में यहाँ पे लिख रखा था ये, अब देखो नीचे से थर्ड पॉइंट टू डेप्रिसिएशन 5700। भाई सिर्फ पीएल में दिया होता तो क्या करेंगे, बिजनेस इनकम, अरे सॉरी बिजनेस एक्सपेंस, और इसका कुछ ट्रीटमेंट नहीं होता। लेकिन यहाँ पे आप देखो पीएल में डेबिट कर रखा है डेप्रिसिएशन को और एडजस्टमेंट में नीचे फिफ्थ पॉइंट पढ़ो आप, depreciation on fixed assets chargeable according to income tax rules amount to 6780। तो भाई ये कौन सा कंडीशन हो गया, तीसरा कंडीशन। हमने तीन कंडीशन पढ़ा है, एक तो सिर्फ और सिर्फ पीएल में हो, दूसरा सिर्फ और सिर्फ एडजस्टमेंट में हो, तीसरा जब दोनों जगह हो। तो ये तीसरा कंडीशन है भाई, पीएल में भी दे रखा है और एडजस्टमेंट में भी दे रखा है। तो जब आपको पीएल और एडजस्टमेंट दोनों जगह दे रखा होता है तो पीएल वाले को करना था ऐड, एडजस्टमेंट वाले को करना था लेस। तो आप यहां पे देखोगे सॉल्यूशन में इसके net profit दे रखा है, अ, जो भी था यहां लिख दिया, फिर लिखा है एक्सपेंसेस डिसअलाउड। तो एक्सपेंसेस डिसअलाउड में, एक्सपेंसेस डिसअलाउड में आप पढ़ो नाइन्थ पॉइंट। तो एक्सपेंसेस डिसअलाउड में नाइन्थ पॉइंट डेप्रिसिएशन को ऐड किया गया। अगर सिर्फ पीएल में दिया होता तो नहीं करते, लेकिन पीएल और एडजस्टमेंट दोनों में दिया था तो पीएल वाले डेप्रिसिएशन को एक्सपेंसेस डिसअलाउड में ये नाइन्थ पॉइंट में आप देखोगे कि ऐड कर रखा है 5700। यही था हमारे पीएल में। उसके बाद मैंने क्या कहा था, जब दोनों जगह होगा तो पीएल वाले को ऐड, एडजस्टमेंट वाले को लेस। तो अब लेस में आप देखोगे चौथा पॉइंट, जो एडजस्टमेंट में जितना डेप्रिसिएशन दे रखा था वो अमाउंट लेस किया गया है।
तो यहाँ पे आप देखोगे कि एडजस्टमेंट में, अ, पांचवें पॉइंट में लिख रखा था कि depreciation on fixed asset chargeable according to income tax rules amount to 6,780 rupees. तो ये जो अमाउंट था इसको हमने लेस कर लिया। तो भाई सिंपल सी बात, पीएल में और एडजस्टमेंट में दोनों जगह दे रखा हो तो आप पीएल वाले को करना ऐड और एडजस्टमेंट वाले को कर देना लेस। तो डेप्रिसिएशन के आप तीन कंडीशन समझ गए होंगे। सिर्फ पीएल में है तो वो बिजनेस, बिजनेस एक्सपेंस हो जाएगा, सिर्फ एडजस्टमेंट में है तो उसको आप लेस कर दोगे, दोनों जगह है तो पीएल वाले को ऐड और एडजस्टमेंट वाले को लेस। और अगर सिर्फ लिख रखा है एडजस्टमेंट में कि the depreciation is excess by इतना, तो कुछ आपको नहीं करना है, सीधे सीधे वो एक्सेस डेप्रिसिएशन को आपको ऐड कर देना है, जैसा कि हमने यहाँ अपने फॉर्मेट में पढ़ा भी है कि डिसअलाउड एक्सपेंसेस में एक्सेस डेप्रिसिएशन ऐड। तो ध्यान रखना एडजस्टमेंट में अगर लिखा है कि the depreciation is excess by इतना, तो आप वो सीधे सीधे अमाउंट ऐड कर लेना। ये एक्सेस डेप्रिसिएशन वाला आप देखो इलस्ट्रेशन 11 में दे रखा है। यहाँ पे, अ, आपको, अ, डेबिट साइड में डेप्रिसिएशन दे रखा है 10,000 रुपीज़, ठीक है। उसके बाद अगर सिर्फ पीएल में दिया रहता तो, तो बिजनेस एक्सपेंस, उसका हमको कुछ नहीं करना है। लेकिन इससे रिलेटेड एक्सपेंस में एक, अ, एडजस्टमेंट में एक चीज़ दे रखा है, तो वो देख लेते हैं। एक्सपेंस में दे रखा है six point, depreciation is found to be in excess by rupees 2000। अब इसमें आप कंफ्यूज मत हो जाना कि दोनों जगह दे रखा है। मैंने कहा कि जब डेप्रिसिएशन का अमाउंट दोनों जगह दे रखा है, जैसे कि पीएल में दे रखा था 10,000, यहाँ पे भी दे रखा होता कि डेप्रिसिएशन इज अलाउेबल इतना या डेप्रिसिएशन अमाउंट इज इतना, तब आप पीएल वाला ऐड और एडजस्टमेंट वाला लेस करते। लेकिन अगर सिर्फ लिखा है कि depreciation is found to be in excess by 2000, तो जितना अमाउंट एक्सेस है उस अमाउंट को आप सीधे सीधे ऐड कर सकते हो। यहाँ पे आप देखोगे net profit में ऐड जो हो रहा है एक्सपेंसेस डिसअलाउड, उसमें चौथा पॉइंट एक्सेस डेप्रिसिएशन चार्ज्ड है, तो ये 2000 रुपीज जितना एक्सेस डेप्रिसिएशन था इसको ऐड कर दिया है। बाकी जो डेप्रिसिएशन पीएल में लिखा था उसको कुछ नहीं किया है। तो अगर पीएल और एडजस्टमेंट दोनों जगह अमाउंट दे रखा है कि इतना इतना डेप्रिसिएशन है, तब तो पीएल वाला ऐड एडजस्टमेंट वाला लेस। लेकिन ये लिखा है एक्सेस बाय इतना, तो एक्सेस वाले अमाउंट को आप सीधे सीधे ऐड कर लेना एक्सपेंस डिसअलाउड में। उसके अलावा अगर लिखा है asset acquired but not put to use, भाई जब एसेट खरीद लिया लेकिन यूज ही नहीं किया गया तो कोई डेप्रिसिएशन उस पर चार्ज नहीं होगा, क्योंकि यूज ही नहीं किया तो डेप्रिसिएशन कैसा।
एक पॉइंट डेप्रिसिएशन से रिलेटेड ये है, if asset is used, asset is used below 180 days then only 50% of depreciation will be allowed. अगर क्वेश्चन में कहीं भी एडजस्टमेंट में मेंशन कर दिया गया है या कैसे ही मेंशन कर दिया गया है कि एसेट खरीदने का डेट ये था, तो उससे आपको अगर ये कहीं पता चल जाए कि एसेट जो है अभी एसेट को 180 दिन से कम यूज़ हुआ है एसेट, तो केवल 50% ही डेप्रिसिएशन अलाउ होगा। और वहीं पे अगर एसेट को 180 डेज से ज़्यादा इस्तेमाल किया गया है, मोर देन 180 डेज, जब 180 दिन से ज़्यादा इस्तेमाल किया गया है तो पूरा 100% डेप्रिसिएशन अलाउ होगा। एक फॉर्मेट अभी हम लोग ने पढ़ा, वो फॉर्मेट था जब क्वेश्चन में पीएल अकाउंट दे रखा हो या इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट दे रखा हो। ज़्यादातर क्वेश्चन में यही दे रखा होगा, पीएल अकाउंट या इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट। लेकिन कुछ क्वेश्चन में आपको दिखेगा रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट या फिर कैश बुक। अगर क्वेश्चन में कहीं भी ऐसा मेंशन, और ये मेनली आपको दिखेगा प्रोफेशन के केस में। प्रोफेशन से अभी मैंने बताया जो इसमें एक्स्ट्रा नॉलेज जैसे कि लॉयर, एडवोकेट, चार्टेड अकाउंटेंट, तो उन, उन प्रोफेशन का, उन प्रोफेशनल का जब आप इनकम, अ, कैलकुलेट करते हो तब इस फॉर्मेट की ज़रूरत पड़ेगी। तो अभी एक फॉर्मेट आपने पढ़ लिया जब पीएल अकाउंट और इनकम और एक्सपेंडिचर अकाउंट दिया रहेगा। अब हम पढ़ने जा रहे हैं दूसरा, जब क्वेश्चन में बोला गया है कि following is the receipt and payment account या कैश बुक प्रिपेयर्ड, तब आपको एक सिंपल सा फॉर्मूला है बहुत वो लगाना है। इनकम फ्रॉम प्रोफेशन, जो कोई भी प्रोफेशन से इनकम हो रहे हों उसको आप सीधे सीधे ऐड कर देना, ठीक है। मतलब प्रोफेशन से रिलेटेड ऐड, जैसे अगर एक डॉक्टर हैं और उनका क्या कहते हैं कंसल्टेशन फ़ी, मेडि-, अ, मेडिसिन का जो भी, अ, फ़ी ले रहे हैं वो अलग से, तो वो सारे चीज़ ऐड हो जाएँगे। अगर लिखा है गिफ्ट फ्रॉम रिलेटिव, तो वो तो भाई पर्सनल एक्सपेंस हो, पर्सनल इनकम हो गया, वो ऐड मत कर लेना आप इसमें। अगर वही चीज़ लिखा है गिफ्ट फ्रॉम पेशेंट्स, तो भाई पेशेंट ये इनके प्रोफेशन डॉक्टर से रिलेटेड है, तो पेशेंट डॉक्टर से रिलेटेड है तो ये इनके प्रोफेशन से रिलेटेड हो गया। तो गिफ्ट फ्रॉम पेशेंट एक डॉक्टर के केस में प्रोफेशन का इनकम माना जाएगा, वो भी ऐड हो जाएगा। जैसे आप इलस्ट्रेशन 16 में देखोगे, श्री राम मनोहर एक रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर हैं और इन्होंने बुक को कैश बेसिस पे मेंटेन कर रखा है। तो अभी हमने पढ़ा कैश बेसिस या फिर रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट जब दे रखा हो तब हम इनकम फ्रॉम प्रोफेशन को ऐड करते हैं और एक्सपेंसेस ऑफ प्रोफेशन को लेस। तो यहाँ पे आप देखो टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, इस, ये इसको छोड़ दो, to loan from bank for professional purposes, तो ये भी नहीं ऐड होगा। उसके बाद लिख रखा ये क्योंकि इन्होंने बैंक से लोन लिया था प्रोफेशनल पर्पस के लिए, तो ये नहीं होगा। उसके बाद टू सेल ऑफ मेडिसिन छब्बीस हज़ार पाँच सौ रुपये, तो ये इनके प्रोफेशन से रिलेटेड अर्निंग है, तो ये ऐड हो जाएगा। उसके बाद कंसल्टेशन फीस सिक्सटीन थाउजेंड, ये भी इनके प्रोफेशन यानी कि डॉक्टर हैं तो उससे रिलेटेड है, तो सोलह हज़ार रुपये ऐड हो जाएगा। उसके बाद विजिटिंग फीस तीन हज़ार रुपये, तो ये भी इनके, आ, प्रोफेशन से रिलेटेड है तो ऐड हो जाएगा। Interest on government securities other sources का पार्ट है, नहीं आएगा। Rent from house property या इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी का पार्ट है। Gift from father in law, तो ये पर्सनल गिफ्ट हो गया, ये यहाँ पे नहीं आएगा। गिफ्ट फ्रॉम पेशेंट, तो ये इनके प्रोफेशन से रिलेटेड हो गया तो वो आएगा। अभी आप कंफ्यूज मत होना कि यहाँ ये भाई वो जब हम कर रहे थे पीएल अकाउंट दे रखा होता है और ये सारी चीज़ें interest on government security, house property जब क्रेडिट की रखी होती है तो वहाँ पे दूसरी चीज़ होगी, क्योंकि वहाँ पे हम वही इनकम लेते हैं, आ, जब हम पीएल अकाउंट वाले, अ, सॉल्व कर रहे होते हैं तो वहाँ तो हम वही इनकम ले रहे होते हैं, ऐड कर रहे हो, अ, लेस कर रहे होते हैं जो इनकम हमारे बिजनेस से रिलेटेड ना हो और ऐड हो रखे हों, जैसा कि यहाँ पे हुआ है। लेकिन यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, ये कैश बेसिस वाला क्वेश्चन है, तो कैश बेसिस वाले में सिर्फ हम इनकम फ्रॉम प्रोफेशन ले रहे हैं। तो इनकम फ्रॉम प्रोफेशन में एक सेल ऑफ मेडिसिन हो गया, कंसल्टेशन फी हो गया, विजिटिंग फी हो गया और गिफ्ट फ्रॉम पेशेंट्स हो गया। Gift from father in law भी पर्सनल की बात हो गई, पेशेंट जो है इनका उन्हों-, उसने गिफ्ट दिया तो ये एक प्रोफेशन की बात हो गई। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि computation of income from profession, gross professional earning, sale of medicine जो भी था उसको ऐड कर दिया, कंसल्टेशन फी सिक्सटीन थाउजेंड, ये आप ये इग्नोर करना हाउस प्रॉपर्टी, वो क्वेश्चन में हाउस प्रॉपर्टी भी पूछा था इसलिए यहाँ साथ में लिख दिया है, आप सिर्फ इनकम फ्रॉम प्रोफेशन देख के चलो। तो sale of medicine, consultation fee, visiting fee और गिफ्ट फ्रॉम पेशेंट, बस यही चार इनकम थे प्रोफेशन से रिलेटेड, तो वो ऐड कर दिए। अब लेस भी आप वही एक्सपेंसेस करोगे जो कि इनके प्रोफेशन से रिलेटेड हो। लिखा है ना यहाँ, all admissible, all admissible expenses relating to the profession, profession से रिलेटेड जितने भी खर्चे हैं वो आप लेस कर देना। जैसे यहाँ पे आप देखोगे यहाँ लिखा है कॉस्ट ऑफ मेडिसिन, तो ये इनके प्रोफेशन से रिलेटेड खर्चा है तो ये भी लेस कर दोगे। जनरल एक्सपेंस ये भी प्रोफेशन से रिलेटेड हो जाएगा। मोटर कार एक्सपेंसेस, तो ये उस पर डिपेंड करता है कि इन्होंने कितना अपने प्रोफेशन के लिए यूज़ किया था, तो वो यहाँ पे एडजस्टमेंट में दे रखा है। One half motor car expenses are in respect of his personal use, यानी कि हाफ किस लिए यूज़ हुआ है, प्रोफेशन के लिए। तो फिर ये जो मोटर कार एक्सपेंसेस दे रखा है सिक्स थाउजेंड, इसका आधा अमाउंट यानी कि थ्री थाउजेंड रुपीज़ वो हो जाएगा आपका, अ, प्रोफेशन से रिलेटेड एक्सपेंसेस। ऐसे ही और सब भी जो भी प्रोफेशन से रिलेटेड एक्सपेंसेस होंगे वो आप यहाँ पे लेस कर दोगे।
उसके बाद सारे इनकम फ्रॉम प्रोफेशन को ऐड करके आप यहाँ लिखोगे, income from, uh, expenses from profession को लिख के यहाँ पे लिखोगे और लेस कर दोगे सारे इनकम में से, तो इससे आ जाएगा आपका इनकम फ्रॉम प्रोफेशन। एक लास्ट हेडिंग आप लोग ये देख लो, कुछ डेप्रिसिएशन जो कि फिक्स्ड होते हैं, जैसे अगर क्वेश्चन में नहीं भी दे रखा है उनका परसेंटेज तो आप इतना परसेंटेज लगा देना। कहने का मतलब कि अगर वो एसेट आपको डेबिट होते हुए दिख रहे हैं और उससे रिलेटेड, अ, आपको रेट ऑफ परसेंटेज नहीं दे रखा है कितना डेप्रिसिएशन लगेगा, तो आप इतना लगाओगे। जैसे कि प्लांट एंड मशीनरी है तो 15%, इसमें और भी बहुत सारे कंडीशन होते हैं तो वो अभी उतना आपके इसमें पीजीबीपी में इस बार नहीं आएगा। तो ये 15% प्लांट एंड मशीनरी का। इनटेंजिबल एसेट जैसे कि पेटेंट, कोई भी पेटेंट हो आपको तो ये सब इनटेंजिबल है, तो अगर कहीं भी डेबिट किया गया हो तो फिर उस पर आप लेस में 25% डेप्रिसिएशन लेस करोगे। ये फिक्स्ड है 25% डेप्रिसिएशन इनटेंजिबल एसेट पे। बिल्डिंग, रेजिडेंशियल बिल्डिंग है तो 5% डेप्रिसिएशन, और रेजिडेंशियल के अलावा और कोई पर्पस है तो 10%। फर्नीचर दे रखा है तो 10% डेप्रिसिएशन।